What's up guys, लेकिन कितने अजीब हो तुम लोग। सीरियसली सीरियसली तुम ये वाला वीडियो देखने आए हो जिसमें हम underground आर्टिस्ट की बात करते हैं, तुम नया म्यूजिक एक्सप्लोर करने आए हो। Like seriously, hats off man, बहुत सही भाई लोग। I mean यही वाले कीड़े मेरे में भी हैं, इसीलिए मैं ये वाले एपिसोड बनाता हूँ जिसमें हम underground आर्टिस्ट की बात करते हैं। मन करता है यार कि कोई ऐसे आर्टिस्ट मिले जो लेस पॉपुलर हो लेकिन टैलेंटेड हो और उसको हम फैला पाए, और आप लोग की वजह से हम ये कर रहे हैं। Thank you very much जो भी हर बार ज्वाइन करता है, तुम लोग बहुत सही प्यार दिखा रहे हो इन वाले वीडियोस के ऊपर। Thank you very much. और आज फिर से हम एक शॉर्ट सा वीडियो लाए हैं तुम लोग के लिए जिसमें हम क्या लाए हैं, best songs release by underground rappers in Jan 2022 and also part 2। हाँ, पार्ट 1 आ चुका है, अगर तुमने नहीं देखा है तो जाकर देखो। ये जो कार्ड दिख रहा है, नहीं सॉरी, ये वाला जो कार्ड दिख रहा है यहां पर आएगा। और आज मैं तुम्हारे लिए वैरायटी ऑफ सॉन्ग्स लाया हूं, मतलब कि न्यू स्कूल भी है, हार्ट ब्रोकन सॉन्ग भी है, तो थोड़ा फिलोसॉफिकल सॉन्ग भी है। I am sure तुम्हें मजा आने वाला है। जो मैं गाने इसमें प्ले करता हूं, मुझे पता है जो ये यहां तक देख रहा है ना, वो इंटरेस्टेड इन म्यूजिक वाला व्यूअर है, वो म्यूजिक सुनाओ म्यूजिक बचाओ वाला व्यूअर है। तो अगर तुम वो वीडियोस देखते हो, गाने सुनते हो जो मैं इसमें शेयर करता हूँ, तो प्लीज मुझे बताओ तुमको गाना कैसा लगा, because मुझे पता लगना चाहिए यार कि मैंने तुम्हारे लिए जो गाने सेलेक्ट करे थे उसमें से कोई तुम्हारे लिए वर्थ लिसनिंग था या नहीं था। और अगर कोई गाना प्लेलिस्ट में ऐड हो तो वो भी करिए। और अगर आप किसी आर्टिस्ट के गाने को जाकर सुन रहे हो तो उनके कमेंट सेक्शन जाके यार मेंशन करो ब्रो या AFAIK से सुना था, अच्छा लगता है ब्रो, अच्छा थोड़ा थोड़ा ठीक है, चलो ओके, बाकी सारी बातें बाद में, वीडियो आगे बढ़ाते हैं। Song number 1। Okay, so if you like new school rap, new school sound अगर तुम्हें पसंद है then you have to listen to the song. गाने का नाम है brown skin by Fault Kai, produced by Kala Shah and Akash Shravan. To be honest मेरे को ऐसा लगता है कि इस गाने का जो साउंड है वो इंडियन या देसी हिप हॉप के फ्यूचर में ऐसा ही साउंड होने वाला है।
Brown skin, ready to wait. I want a jungle, come with me.
I am sure कि तुमने ज्यादातर ने फॉल्ट गाय का नाम नहीं सुना होगा, but let me tell you this guy is a diamond from southern part of India. This song is dedicated to like brown people all across the globe. बहुत ही ज्यादा कैची ट्यून है, विटी लिरिक्स है और मेलोडीज ओ मैन इतनी सही साउंड कर रही है। जो मुझे बेस्ट चीज लगी वो ये लगी कि ऑटो ट्यून है और बहुत ही सटल ऑटो ट्यून है। और दूसरी चीज ये कि भैया मम्बल रैप है, लेकिन ये अनोइंग वाला मम्बल रैप नहीं है, ये अच्छा साउंड करने वाला मम्बल रैप है, दिमाग में बस जाता है वो वाला जो मेलोडी है वो वाला मम्बल रैप है। बीट बहुत ही सही, लेड बैक, बिल्कुल भी नो रश वाली बीट है। गिटार इंट्रो जिससे गाना स्टार्ट होता है वो भी बहुत बढ़िया साउंड कर रहा है। देखो मुझे ओवरऑल जो इस गाने का प्रेजेंटेशन मेरे को बहुत सही लगा, वीडियो प्लस ऑडियो मेरे हिसाब से इस गाने में like everything was like top notch, बहुत ही सही क्रू लगा मुझे।
Slow it down, yeah, yeah.
Song English और तमिल दोनों में है, बट मोस्टली इंग्लिश में, तो I am sure कि तुम्हें समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इंग्लिश आती है ना? हाँ, इतनी आती है तो ठीक है, मुझे पता है। ऑन the serious note ये कहना चाहूंगा कि मुझे ऐसा लगता है कि अगर फॉल्ट गाय को सही एक्सपोजर मिला then he is going to be the next big thing in the new school Indian hip hop scene. Song number 2 है बेवफा बाय कलमिंग एंड मिजाजी। मिजाजी की फ्रेश वॉइस से गाना शुरू होता है, ओल्ड स्कूल टाइप सिंगिंग है, बहुत ही बढ़िया बात लग रही है मिजाजी की। और उसके बाद आता है कलमिंग का पार्ट। कलमिंग का सिंपल येट हार्ट टचिंग वाले लिरिक्स, बंदी ऐसा क्यों किया तूने, है ना। अच्छा लग रहा है गाना, बहुत ही बढ़िया लग रहा है।
पहले जो लड़का तुझको आप करके कहता उसको तोड़ा तूने इतना कि अब कहता तुझको बदचलन।
और उसके बाद फिर से भाई मिजाजी के मेलोडीज वाला पार्ट। देखो भाई, टू बी ऑनेस्ट मैं गाना सुनते सुनते कब खो जा रहा था, लाइक मैं भूल भी जा रहा था कि मैं बैठ के गाना सुन रहा हूँ, टू लाइक जज इट, है ना, ये वो, मैं उसकी वाइब में ही चला जा रहा था। मुझे बहुत ही ज्यादा सही लग रहा था। सैड लोफाई रोमांटिक सॉन्ग है, अच्छा सॉन्ग है, स्वीट सॉन्ग है। मतलब मुझे ये तो पता है कि भाई इस गाने की मेलोडी तुम्हें पीछा नहीं छोड़ने वाली है, बेवफा जो भी है ना वो तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेगी। गाने में फ्लो या मेलोडीज के इतने सारे वेरिएशन है कि तुम एक सेकंड भी बोर नहीं होगे। मैं गारंटी देता हूं, एक बार जाके गाना सुनो, I am sure you gonna love it. So melody से अब मूव करते हैं थोड़ा चॉपर फ्लो एंड बार्स की तरफ। गाने का नाम है लमार by Kanishk featuring Bad Kids. जब ये गाना शुरू होगा ना तभी तुम्हें समझ आ जाएगा इसकी इंट्रो म्यूजिक से ही कि कुछ तो डिफरेंट होने वाला है। Let me tell you one thing भाई, जब कनिष्क गाता है ना, कनिष्क का जब पार्ट शुरू होता है, I am sure कि जो उसका फ्लो है ना उसे तुम इतना गंदा अमेज होने वाले हो, इतना सही से पकड़ के बीट को रखा हुआ है। I just loved it.
भी ना मारेगा मेरी तो कवि को कविता करूं मैं जैसे लमार, मेरे से भिड़ा तो बनूं मैं नाना और ले लूंगा तेरी मैं साले।
कनिष्क के बाद पार्ट आता है बैड किड्स के अभी का, बहुत ही विटी राइटिंग हर बार की तरह, लेकिन जो मेरा फेवरेट था वो था Insane. Insane who is a part of a Bad Kids duo. भाई साहब, this guy went ham on the track man.
Ordini ordina you buddy ordinal brokery break monopoly coffin hopefully coffin में 100 मिली कोमल से जो मिली सॉलिड की खोप।
मतलब इतने भयंकर फ्लो स्विचेस, इतनी गंदी स्कीम्स, ओ बाप रे। इंसेन ने जो इस गाने में क्लैरिटी के साथ चॉपर फ्लो कराया ना यार, बहुत ही सही लगा मेरे को। But special shout out to Ecstasy जिन्होंने बीट बनाई है, इतनी डिफरेंट बीट, इतनी unique beat. To be honest गाने का नाम है लमार, लेकिन मुझे गाना सुन के जो है जे कोल की याद आ रही थी, कोल टाइप की बीट लग रही थी मेरे को। बहुत ही बढ़िया काम। इन शॉर्ट, अगर तुम्हें चॉपर फ्लो वाले गाने विद कॉम्प्लेक्स लिरिक्स पसंद है तो जाके लमार सुनो by Kanishk and Bad Kids, you gonna love it. Next song in the list is a new school trap song. गाने का नाम है In It to Win It by Young Fly featuring Akash कहाँ है। अगर तुम्हें new school flow, banging 808 भर भर के ट्रेविस स्कॉट वाले एडलिब्स एंड ऑटो ट्यून पसंद है, then you have to go and check out this song.
I'm in it, I'm in it, I'm in it, I'm in it,
मेरे को ये गाना सोनिकली बहुत सही लगा। I think this is a perfect example of how to make a new school song without going cringy. गाने में बहुत ही ज्यादा इंटेलिजेंट एडलिब्स डाले हैं यंग फ्लाई ने, और उसको आकाश ने बहुत ही ज्यादा स्मूथली डाला है।
but I don't fuck quick.
ओवरऑल गाना बहुत अच्छा साउंड कर रहा है, मेरे को बहुत अच्छा साउंड करा। I think तुम्हें भी अच्छा लगा, go and check it out. So next song जिस underground आर्टिस्ट का है, शायद तुमने इनका नाम ना सुना हो, but let me tell you this guy so talented. गाने का नाम है दो कदम बाय मार्क भाटिया। मार्क ने इस गाने में बहुत ज्यादा टाइट राइटिंग लिखी है, मतलब बास पे बास ड्रॉप होते जा रहे हैं एंड बीच में एक एम वाला एलिट्रेशन आता है। I am sure it's gonna stick in your head for a very long period of time. ये वाला
मन के मकाए में मन को मुका दिया, मन के मुताबिक ही मन को मजा दिया, मन की मिसाल के मन को
इस गाने में मार्क की जो डिलीवरी है ना, इतनी कॉन्फिडेंट साउंड कर रही है और जो क्लैरिटी के साथ इसको मिक्स मास्टर करा है। Special shout out to the audio team, I mean the beat producer and the mixing mastering guy. बहुत ही सही और यूनिक बीट बनाई और उतना ही अच्छा फाइनल प्रोडक्ट निकल गया।
मैं बैठा बस जगह चाहता मैंने तैयार मैं जगह चाहता ये तो हो के सवार मैं नौका।
मुझे ओवरऑल गाने की जो ऑडियो का क्वालिटी था बहुत ही ज्यादा उसने अट्रैक्ट करा। एक बोनस ट्रैक भी है मार्क का, एक पुराना गाना है राम या रहीम, वो गाना सुनना, मजा ना आए पैसे वापस, वो गाना मुझे बहुत पसंद है। Last song in the list है Duba Duba by Sez on the beat and Dakait. क्या बात है। I think this is the second song from the album Chand Paar, as beautiful as the first song. Dakait का बहुत दिनों बाद सोलो ट्रैक आया है ना, और तुम बिल्कुल डिसअपॉइंट नहीं होगे। जो डकैत की एक फिलोसफिकल बातें हैं वो इस गाने में पूरी तरीके से करी गई हैं। थोड़ा अपनी लाइफ के बारे में बात करी है, थोड़ा सोसाइटी के बारे में बात करी गई है, थोड़ा फिलोसफिकल बातें करी गई हैं। मेरे को मजा आया। बहुत सारे टॉपिक्स के बारे में इसमें डकैत ने कवर करा है। एंड सेज ने बीट भी like as always man, Sez on the beat boy. मेरे को सेज बहुत पसंद है, like I have a special respect for Sez in my heart, है ना। तो ये गाना बहुत ही बढ़िया है, जाओ एक बार सुनो और बताओ कि तुमको कैसा लगा। ऑल राइट गाइस, तो यहीं पे वीडियो को एंड करते हैं। सबसे पहले उन लोगों को thank you जो यहाँ तक अभी भी वीडियो देख रहे हैं, thank you man, तुम लोग की वजह से ही इसके ऊपर थोड़े बहुत व्यूज आ रहे हैं। You guys are as crazy as I am, है ना। बढ़िया म्यूजिक सुनने का है, नए नए लोगों को एक्सप्लोर करना है, बढ़ाने का है, क्या फायदा होगा उससे अपना तो पता नहीं, लेकिन शायद कुछ आर्टिस्ट को नए नए व्यूअर्स मिले, नए लिसनर्स मिले। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट यही करूंगा कि एक बार जो भी आज हमने गाने सुने, एक बार जाओ जाके सुनना जरूर, और अपने दोस्तों को उनके गाने जरूर दिखाना, सुनाना, और हो सके तो आर्टिस्ट को कमेंट में फीडबैक भी लिखना कि तुमको ये गाना कैसा लगा कैसा नहीं लगा, ठीक है। ओके, I think अब वीडियो कहीं पे एंड करते। तो भाइयों बहनों, इस वीडियो में बस इतना ही। मैं अपना अगला वीडियो लेकर जल्दी वापस आऊंगा। टिल then नया नया म्यूजिक सुनते सुनाते रहिए, अपने गानों को सच संगीत से बचा कर रखिए एंड #MusicSunaoMusicBachao को फॉलो करिए। फेक।